ये इश्क नहीं आसा यारो, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। दोस्तों सही बात बताऊं तो मार्केट की बिल्कुल लगी पड़ी है। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने बड़े डिटेल में डिस्कस किया कि Binance के खिलाफ बहुत सारी निगेटिव न्यूज़ आ रही है। इंडिया ने बैन किया, नाइजीरिया ने बैन किया, इंडोनेशिया ने बैन किया। उसके बाद यूएस जस्टिस डिपार्टमेंट ने 4.3 बिलियन का फ़ाइन लगाया और उसके बाद बिल्कुल ये एक्सपेक्टेड था कि और भी निगेटिव न्यूज़ Binance के खिलाफ आ सकती है। और जैसा कि अंदेशा और ख़तरा था, एक बड़ी न्यूज़ उभर के कल रात में आई कि Binance Cz को 4 मंथ की इम्प्रिजनमेंट हो गई है। और ध्यान दीजिएगा, Binance दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है और Binance Cz दुनिया के सबसे बड़े प्रिजनर्स होंगे। तो दोस्तों जिस केस में CZ Binance को सज़ा हुई वो केस बड़ा था और उसमें बहुत सारे पहलू थे, जिसमें एक इम्पोर्टेंट पहलू था कि यूएस में करीब करीब 1 लाख ट्रांजैक्शन हुए। तो जस्टिस डिपार्टमेंट को ये शक था कि ये जो ट्रांजैक्शन है ये मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड हो सकते हैं, तो उन्होंने इसकी डिटेल मांगी Binance से, जो डिटेल Binance नहीं प्रोवाइड कर पाए, जिसकी वजह से Binance के ऊपर 4.3 बिलियन का फ़ाइन लगाया। और CZ Binance पे पर्सनली कोर्ट ने कहा कि आप रिस्पॉन्सिबल थे जो भी Binance के ऊपर एक्टिविटी हुई और आपको इसे कंट्रोल करना चाहिए था, इसलिए CZ Binance के ऊपर 50 मिलियन का भी फ़ाइन लगाया। साथ ही जो कल रात ही न्यूज़ आई है, CZ Binance को 4 महीने की इम्प्रिजनमेंट हुई है। और मैं फिर से बता दूं, CZ Binance दुनिया के सबसे अमीर प्रिजनर्स होंगे। हो सकता है उनको हाउस अरेस्ट भी दिया जाए। चूँकि ये बड़ा केस था और जो यूएस जस्टिस डिपार्टमेंट है वो ये चाहते थे कि इनको 3 साल की इम्प्रिजनमेंट हो। वो चाहते थे कि एक एग्जाम्पल सेट किया जाए कि जो भी मनी लॉन्ड्रिंग या इस तरह की एक्टिविटी को सपोर्ट करेगा या इन्वॉल्व होगा उसके लिए एक एग्जाम्पल सेट किया जाए, क्योंकि आज की डेट में Binance दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है और क्रिप्टो की दुनिया में CZ Binance दुनिया के सबसे फेमस आदमी है। लेकिन कुछ चीज़ें जो CZ Binance के फेवर में गई, जिसकी वजह से उनको 3 साल की सज़ा की जगह सिर्फ 4 महीने की सज़ा हुई। अगर 3 साल की सज़ा होती तो ये क्रिप्टो के लिए बहुत ही निगेटिव न्यूज़ होता और 4 महीने की सज़ा बहुत ज़्यादा नहीं है। और 4 महीने की सज़ा इसलिए हुई कि पहली बात तो ये थी कि जैसे ही इसकी न्यूज़ आई, CZ Binance ने फटाफट सहयोग किया, वो अमेरिका आए, कोर्ट में गए और उन्होंने कोर्ट में जो भी सपोर्ट हो सकता था वो उन्होंने किया। उनके पास इतना पैसा है कि वो बाहर भी बहुत टाइम तक रह सकते थे, कोर्ट में नहीं भी प्रेजेंट हो सकते थे, लेकिन कोर्ट का पूरा सहयोग उन्होंने किया।
दूसरी वजह यह है कि उन्होंने अपनी सारी गलती मानी कि मेरे रहते हुए बिनांस में जो भी गड़बड़ हुई उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ और मैंने उसमें सुधार किए हैं और आगे भी बिनांस में सुधार करूँगा और मैंने जो भी किया वो बिनांस को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए किया। मेरा कोई पर्सनल एजेंडा नहीं था कि मनी लॉन्ड्रिंग को सपोर्ट किया जाए, ये भी जो भी हुआ वो अनजाने में हुआ। और तीसरी सबसे बड़ी ख़ास बात ये रही कि भैया मैं एक फैमिली मैन हूँ, मैं अपने बच्चों के स्कूल के पेरेंट टीचर मीटिंग में जाता हूँ, इसलिए कोर्ट में उनकी पूरी फैमिली आई थी, उनके बच्चे आए थे, उनकी सिस्टर आई थी। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उनको सिर्फ एंड सिर्फ चार महीने की सज़ा हुई। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्रिप्टो मार्केट के लिए ये कितनी बड़ी अच्छी या बुरी न्यूज़ है। तो दोस्तों क्रिप्टो मार्केट के लिए ये ऑफकोर्स बुरी न्यूज़ है, लेकिन ये बहुत बुरी न्यूज़ नहीं है क्योंकि सीजेड जो हैं वो फॉर्मल सीईओ बिनांस हैं, अभी सीईओ नहीं हैं, फाउंडर ऑफ बिनांस हैं, फॉर्मल सीईओ हैं। बिनांस ने अपना एक सिस्टम डेवलप कर रखा है, तो सीजेड बिनांस रहे या ना रहे शो चलता रहेगा। जैसा कि फिल्म इंडस्ट्री में फेमस है, शो मस्ट गो ऑन। तो सीजेड बिनांस के जेल जाने से बिनांस पे कोई भी असर नहीं पड़ने वाला। तो जो आप पैनिक होकर सेल कर रहे हैं वो सेल मत कीजिए, और अगर डिप में बाई करने की सोच रहे हैं तो वो भी मत कीजिए, क्योंकि मार्केट बहुत अनस्टेबल है। अभी जो लोग एक से एक वीडियो बना रहे हैं बाई डिप बाई डिप, तो थोड़ा वेट कीजिए। अगर आपको डिप में बाई करना है तो ये वाली वीडियो आप देख लीजिए, मैंने इस वीडियो में बता रखा है कि टॉप टेन कॉइन को किस प्राइस पे आपको बाई करना चाहिए। तो अब रही बात कि क्या बिनांस पे आपको अपना फंड निकाल लेना चाहिए, तो दोस्तों उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, फंड निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिनांस जैसा कि मैंने पहले बताया, बिनांस हंड्रेड परसेंट सेफ है और सेफ आगे भी रहेगा। और अगर उनका प्लान बिनांस इंडिया लाने का था तो वो ज़रूर आएगा। जैसा कि न्यूज़, कई सारे न्यूज़ एजेंसी ने ये रिपोर्ट किया है कि बिनांस इंडिया आने वाला है, तो बिनांस इंडिया आएगा वन परसेंट टी के साथ, तो उसके लिए आप तैयार रहिए और पैनिक में सेल बिल्कुल भी ना करें। ऐसा कुछ नहीं है जो पैनिक की सिचुएशन है। मार्केट डाउन जा रहा है ये बिल्कुल सही है, लेकिन मार्केट डाउन जाने की ये वजह नहीं है। जो भी न्यूज़ में तरह तरह की वजह बता रहे हैं वो सारी वजह बिल्कुल गलत है। मार्केट डाउन जाने की वजह होती है कि भैया लोग जो बड़े लोग हैं वेल, वो पैसा कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो अगले वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूँ कि मार्केट डाउन जाने की क्या वजह है। तो दोस्तों चंटू बंटू के साथ क्रिप्टो ट्रेडिंग करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए discover bitcoin. Thank you very much.